आज मैं एक ऐसा शब्द आपके लिए लाया हूं जो बेहद काम का है हैकरी घमंड एट कितना ये शब्द यूज किया जाता है ये आप भी जानते अकड आज कर लोगों में जरा सा पैसा हो जाए अकड जाते हैं एट जाते हैं बहुत घमंड आ जाता है ऐसे ही शब्दों के साथ मैं आया हूं जो आपके बहुत काम के हैं तो सबसे पहले हैकरी की अंग्रेजी सुन लीजी है हैकरी लगबग एक हर्थ रखते हैं ये घमंड अकड एट हैकरी जिस सब एक ही अर्थ रखते हैं लगबग मैं तुमारी सारी आज निकाल दूँगा सार I shall knock all arrogance out of you, I shall knock all arrogance out of you, will का प्रियोग यहाँ पर ज्यादा उचित है, शैल के बजाएद, शैल का प्रियोग हो सकता है, लेकिन जब किसी को धमकी दी जाती है, तो will का प्रियोग किया जाता है, आई के साथ, आगे देखें, एट की अगरेजी कंसीट है, देखें, कंसीट, C-O-N-C-E-I-T, कंसीट, वह हमीशा एट जाड़ता रहता है, इस प्रिकार के सेंटेंस ऐसे बनती है, वह हमीशा एट जाड़ता रहता है, नखरा भी आयता है, वह हमीशा नखरे जाड़ता रहता है, He always takes ears, अब आगे देखें, वह बड़ी एट से बात करता है, कुछ लोग होते हैं बड़ी एट से, अकड के बात करते हैं वह बड़ी एट से बात करता है, He talks with great conceit, बड़ी एट से बात करता है, बड़ी एट है उतमें वह बड़ी एट से बात करता है, फिर सुन लीजिए, He talks with great conceit, अब देखें, उसे बड़ी एट है He has a great conceit, उसे बड़ी एट है, ये अगर इस्तिरी के लिए कहा जाएगा, तो ही की जगे, शी आजाएगा उसे अपनी सुन्दरता पर बड़ी एट है, She is full of conceit about her beauty कह सकते हैं, good looks कह सकते हैं गुड लुक्स पुरुष और इस्तिरी, डोनों के लिए आ सकता है, ब्यूटी शब्द इस्तिरी के लिए आता है She is full of conceit about her beauty, about her good looks, यदि पुरुष है, He is full of conceit about his good looks इस तरीके से sentence आ जाएगा, अब देखें, He is conceited about his ability उचे अपनी योग्यता पर बड़ा खमंद भीया, He is conceited about, about कार्फुता है बारे में He is conceited about his ability, conceited माने at, conceited at वाला, He is conceited about his ability अब देखें अगला शब्द, Ego, उसकी आलोचना ने मेरे एहम को चोट पहुचाई, मेरे घमंद को चोट पहुचाई, एहम को चोट पहुचाई, Ego माने एहम His criticism wounded my ego, उसकी आलोचना ने मेरे एगो को चोट पहुचाई, एहम को चोट पहुचाई, Ego does not uplift a person किसी व्यक्ति को Ego यानि उसका घमंद कभी उचा नहीं उठाता है, उसका अहम उसको नीचा तो गिराता है, मगर उपर कभी नहीं उठाता है Vanity, Vanity का अर्थ भी घमंद ही है, हर speech was full of vanity, उसके भाशन में घमंद जलक रहा था His speech was full of vanity, बड़ी घमंद से भड़ी हुई, भरा हुआ उसका भाशन था Pride, वह अपने घमंद की वजे से किसी से बात नहीं करता है, वह अपने घमंद की वजे से किसी से बात नहीं करता, जादे तरह आपने देखा होगा, जो घमंदी लोग होते हैं, वो किसी से बात करना पसंद नहीं करते हैं इसकी अग्रेजी क्या होई, His pride does not allow him to talk to anyone His pride does not allow him to talk to anyone, उसका जो घमंद है, उसे दूसरों से बात करने से रोकता है उसकी permission नहीं देता, उसकी आग्या नहीं देता कि में दूसरों से, साधारन लोगों से बात करें His pride, प्राइज माने होता है घमंद, does not allow him, permission नहीं देता है, आग्या नहीं देता है To talk to anyone, किसी से बात करने की मैं आपको इसके साथ ही अकल पर एक बहुत ही शांदार शेर सुनाता हूँ जुकता वही है जिसमें जान होती है, अकर तो मुर्दे की पहचान होती है अर्थात जो जिन्दा है वो अकड़ेगा नहीं, कि अबर मुर्दा करता है जुकता वही है जिसमें जान होती है, अकर तो मुर्दे की पहचान होती है अगला sentence देखें वह है घमंडी का सिर्फ सदैव नीचा घमंडी जो व्यक्ति होता है वो हमिशा उसे मुझ की खानी पड़ती है नीचा देखना पड़ता है जेखें प्राइड गोज बिफोर एफॉल इसकी एक और अंग्रेजी होती है गोज की जगे कम्स लगा सकते हैं प्राइड कम्स बिफोर एफॉल गिरने से पहले इंसान के अंदर घमंड आ जाता है हमेशा जाया रखें प्राइड गोज बिफोर इफॉल प्राइड कम्स बिफोर इफॉल इंसान में घमंड आयाता है गिरने से पहले घमंड आया पतन शुरू उसकी हैकड़ी को मैं अब बरदास्त नहीं कर सकता अब मुझसे उसकी हैकड़ी उसका घमंड उसकी अकड़ उस मुझे बरदास्ट नहीं होती। I cannot stand, stand माने बरदास्ट करना भी होता है। I cannot stand his arrogance any longer। मैं उसकी एंट अब बरदास्ट नहीं करूँगा। नहीं कर सकता। अब देखें प्रावड शब्द का प्रयूक कैसे होता है। प्रावड माने होता है घमंडी। कुछ लोग प्रावड के साथ Y इस्तमाल करते हैं जो बिलकुल गलत है। प्रावड कोई शब्दी नहीं है P.R.O.U.D. प्रावड माने घमंडी है तो घमंडी का जो धी शब्द है हिंदी का उससे ही लोग अंगलेजी में वाई जोड देते हैं इसके साथ की बहुत प्रावडी है प्रावडी शब्द बिल्कुल गलत है कभी इस्तेमाल न करें प्रावड शब्द सही है प्रावड का अर्थ है घमंडी वो इतिनी घमंडी है कि हमसे बात तक नहीं करती है या बात करना पसंद नहीं करती है His criticism hurt me a lot मेरे घमंड को His criticism hurt my pride a lot इस तरीके से कह सकते हैं हम कि उसके criticism या आलोचला ने मुझे बहुत चोट पहुँचाई हर्ट की तीनों फार्म एक सी होती है His criticism hurt my pride a lot मेरे घमंड को मेरी एट को उसने बहुत चोट पहुँचाई उसकी आलोचला ने अब देखें यदि हमें ये कहना है कि मुझे इस चीज पर बहुत घमंड है जैसे I am very proud of my son मुझे अपने बेटे पर बहुत घमंड है I am proud of my daughter मुझे अपनी बेटी पर बहुत घमंड है I am very proud of my car मुझे अपनी car पर घमंड है I am very proud of my house मुझे अपने घर पर बहुत घमंड है मैंने घर बहुत शांदार बनवाया मुझे बहुत घमंडे अपने घर पर I am proud of my honesty मुझे अपनी इमानदारी पर घर है कैसी लगी ये मेरी वीडियो like करें, share करें, subscribe करें God bless you, thank you very much